नमस्का दोस्तो आई टी आई सेकेंडेर एक्टीजियन ट्रेट के लिए जो कोशन स्री चला रहे हैं उसमें आज का वीडियो नमबर तेईस है पीछे बाइस वीडियो हो चुका है जो चैनल प्ले लिश्ट बन गया है जाकर देख लिएगा तेईस सभी वीडियो के पहले लिफ्ट में जाए जयाए जान पर भी मेकेनिकल रोटेशन की बात हो जहां पर मोसं की बात हो महां लिमिट स्विच का प्रयो गया जाना है एक लिमिट फिक्स करना होथा तो उतना पर ही जाकर दम रुख जाएगी चाहिए इलुवेटर जो होता है तो एक जगह जाकर ही उसके बाद पुना हुआ चक्रण करती रहेगी तो डिस्टेंस को मेंटेन करता है लिमिट स्विच तो देखिए यही दूरी है कि किसी भी मसीन की दूरी गौती करने के नियंतर करता है मतलब क्या है कि एसी प्रतिरोधक और प्रेरक भार मतलब क्यों ची रजिश्ट्य और इंडक्टिव दिया आओगा न कि कंटेक्टर आप स्टार्टिंग के लिए कोड क्या है किसका है तो एसी रजिश्ट्य और इंडक्टिव कंटेक्टर के लिए क्या है स्टार्ट इंडक्टर मतलब इस्टार्टो स्टार्ट इंडक्टर के लिए मतलब पुछा है ना कि which the correct sequence operation आप contactors आप operation आटोमेटिक इस्टा डेल्टा इस्टार इस्टार जो संचालित होती है तो उसका सई स्रिक्वेंस क्या है तो उसमें तिन-तिन होता है ना तो वही कुछा है कि परले इस्टार में धेल्टा में होता है फोले इस्टार में लाश्य कर देल्टा यांन में धेल्टा कर ऐसे सब्सक्राइब मतलब मतलब सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है तो सब्सक्राइब कर देलटा के साथ नियंत्रन पॉत क्यों पड़ड़न किया जाता है मतलब control panel are provided with control transformer तो एक अलग से control panel क्यों लगाई जाती है control transformer में तो auxiliary contactor को मतलब सहायक जहाए equipment कुछ यूज करना है उसके लिए तो देविद्धिया भी है कि सहायक circuit संचालित करने के लिए मतलब जो control transformer होती है उसमें एक extra से control panel क्यों लगाई जाती है तो क्योंकि मतलब to operate the auxiliary circuit सहायक circuit को operate करने के लिए लगाई जाती है तो अगला question क्या है क्या होता है अगर एक आटो फिर आगया ना आटो मतलब जो automatic इस्टा डेल्टा इस्टार आटो इस्टार डेल्टा इस्टार को सुरू होने के बाद है टाइमर डीले रीले बंध हलात में हो तो सुरू होने के बाद बोला है पहले तो इस्टार में रहता है जब सुरू हो जाता है तो डेल्टा में हो जाता है लास्ट में डेल्टा अभी question आया था लेकिन जब स्टार्ट हो गया है तो टाइमर डीले री तो फिर डेल्टा में ही न रहेगा, तो हमेंसा डेल्टा में ही रहेगा, तरहन से डेल्टा ओनली, डी अप्सन ही जा राई टेल्टा, जब ही स्टार्ट हो गया है, तो फिर डेल्टा में है वो ही स्टार्टिंग के टाइम, पूरा ही स्टार्ट जब हो गया है, तो वो ही डेल यह क्या दिया? है gasp CVC China आध थी वाइर को पतर परदान के जाता है जिदर जीदर आम को ली जाना होत है उदर उदर मोड कर आप ले जाता है तो आधर बैदान करता है ना जिनम चिक, तो उसी तरह प्रोटेक्शन भी देता है और रास्ता भी देता है इसलिए अगला क्या है कि नियंत्रण पट में फिर आगया कंट्रोल फाइनल में थर्मल ओबर लोड रिले का क्या कारिया तो जो थर्मल ओबर लोड रिले होता है वह क्या ओबर हीटिंग और ओबर लोडिंग से बचाता है तो दी-आफनई जी और र्य क्रिशन किया है और दोगिकन प्रियोंग में मोटर्स के सिक्वेंशील बेखें दिया है यहाँ सिक्वेंशील कोंड्ड्रोल यानि क्यों होदिया और झुटिए सिक्वेंशील क्यों हो स्टेट्य की हए 59त मिले आउटपूट, sequential circuit का मतलब क्या कि क्रमवार कोई भी काम हो अपने नियो समझ से, तो सटिक्ता पढ़ेगी जाता, आप एक और से, इंक्रीज करने के लिए, sequential circuit के प्रियोग की जाती है, अगला कोईशन क्या है, किस समागरी का उप्योग, खूले फ्रेम के दुई धात्विक, समायोज, थर्मो इस्टेंट स्वयोज को बनाने के लिए जाता है, मतलब, पूछ रहा है न, कि which material used to make open frame, bimetallic adjustable, थर्मो महंगी भी होती है, यह इसलिए क्यों रोल काट्ट प्यात् पॉयंट पर इसके चलिक होती है, और चलिक ता ज। आधा होगी, तो इस पारकिंग पं करेगी, तो इसके चलिक आधा होती है, इसलिए इसलिए BIG सेलेक्ट किश जाता है इनकी अपैच्षा सीलिवॉर तो कंटे द्रेनेल में ट्रेनेल के पासंता है। करते हैं टाइमर जो होता है नहीं नियंत्रन करेगा कैसे करेगा हम अभी बता है नो कि जो इंड़ोस्ट्री होती है उसके application के लिए sequential control circuit लगाई जाती है अब क्या होता है sequential control circuit में कि एक नियत time पर फिर से दोबारा time start कराना होता है तो timer में महान होगा time एक नियत time पर मतलब कुछ काम हुआ फिर नियर time पर वही काम होते रहे assume होता रहे, automatic होता रहे तो time बहुत महाँने है जो timer होता है वह sequential control system में अपने भूमी का निवाता है तो timer भूमी का निवाता है अपना तो एक आपने जा राइट एंसर sequential circuit के लिए अगला question क्या है कौन सी DC load संपरकताओं के DC फोर मानक करताब्या पिर आगे होई यह code है तो DC फोर मानक करताब्या अगला question क्या है control final wiring में उपियो किये जाने वाले नियंत्रन ट्रांस्फार्मर का पिर आगे नियंत्रन ट्रांस्फार्मर तो वह ही auxiliary के लिए देख लेते हैं विकल नियत टर्मिनल बोल्टेज बनाए रखने के लिए सहायक आगे नो पाइनल लगाने के लिए तो आई सहायक के लिए दिया है कि तू सप्लाइब पावर तूद एकजलरी सर्कृट जो जहां पर लगाई गई होती है जो दूसरी सहायक सर्कृट लगाई जाते है उसको बिजली आपूर्ती देने के लिए संपर्ध क्याव करने के लिए कैसे तयार किये जाता है बूसरी स्टिथ्य को बदलने के लिए विद्दुचुंगक, संचालं के द्वारा और by using by metallic. तो देख्यें न, electromagnetic to change the position, अब क्या करना चालता है कि जो contact होता है, contact in contact, उसमें जो contact बनाता है, electromagnetic फ्रिंड के रणकरान बनाता है, तो वही तो electromagnetic to change the position, electromagnetic to change the position चेंज होगा तो वह ही जो कंटेक्ट पॉइंट होगी कंटेक्टर में का वह भी चेंज हो जाएगा तो मैगनेटिक के कारण पोजीशन चेंज करता है तो इसका स्वी आप्सनीजर राइट अगे कौन सा डिवाइस पाइनल बोर्ड में पर्टियों और गूते हुए केबलों से चमक आने प पाइनल बोर्ड में कीड़ों और चुहों से बचाने के लिए तो ग्रूमेट कल बताये थे हम कल के वीडियो में क्या होता है तो इसके पिक्चर भी कल वाले वीडियो में था आज पिक्चर हम ले पाए है क्या था नहीं वह कि जैसे कोई भी बॉड़ी होती है लोहावा की अंदर से बाइनिंग और निकर के जब वायर बाहर निकालेंगे तो बाहर निकलने के लिए होल करना पड़ेगा बाड़ी को जब बाड़ी को होल करके बाहर निकालेंगे तो कॉट न जाएगा जो लोहा का बाड़ी है उससे बाहर निकालेंगे और बंद करेंगे तो उसको तो इसलिए एक वासर टाइप का होता है, रबड का वासर टाइप का होता है, गोलाकारा करती है, जिस आकरती में, नॉट पुल्ट आकरती में भी वो आता है, लग्स की आकरती में भी वो आता है, ग्रोमेट, तो उसे वायर बाहर निकाल लेते हैं, जिससे कोटे नो, बाडी स वासर फिक्स करतेंगे तो अंदर नहीं जा पाएंगे तो चुहा कीड़ा से बच जाएगा आपका तो चुहा कीड़ो वासर सब बचाने के लिए बाईउजीक ग्रूमेट भी अपने जा राइटेंट से अगला कुशन कहा है नीएंद्रन पंड के ले आउट ले आउट मतलब प्रिक्स करने के लिए डिजाइन करते समय किस आवस्यर्ट विसे इस्ता पर विचार किया जाता है देखिए क्या दिया है नियंत्रन पड़के वाट इसेंशल फीचर्स टू बी जो कंट्रोल पाइनल होता है उसके बाहर आप लगा देंगे इसमें देख लेंगे घर के बाहर वाला जो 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 आप जोड़ा भी लगा देते हैं उससी को यह भी कहता है तो जहाँ पर खाली एरिया हो वह ही पर कंट्रोल पाइनल अब लगा देंगे वह भी बाहर अगला क्वेशन क्या है कि पावर और कंट्रोल वाइरिंग अलग अलग रेस वेज में क्यों चलते हां तो देखिए, पावर और कंट्रोल वाइरिंग, वो ही ने दिया है कि पावर और कंट्रोल वाइरिंग, बार बार या क्वेश्चन पुछता है, पावर और कंट्रोल वाइरिंग इंटर्फाइरेंस से बचने के लिए, यह कोई भी हो, जैसे ट्रांस्मिस्न लाइन भी होती है जो आप स्वारों में देखते होंगे तो एक wire नीचे चलती होगी और main supply उपर चलती होगी जो 11 के भी, 33 के भी जो भी होगी एक उपर चलती होगी एक नीचे चलती होगी जो उपर चलती होगी और नीचे चलती होगी तो नीचे वाला वाई-फाई वाला सब होता है, कॉम्णिकेशन वाला होता है, तो दोनों में वैब क्यों हो, अलग-अलग क्यों रखा जाता है, क्योंकि इंटरफाइरेंस मतलब ब्यातिकरण का परभाव न पड़े, उनके जो सिगनल है कि दूसरे से एफेक्ट न हो, इसलि पुछता था, आगे मोटर दिशा क्यों नहीं बदलती है, अगर रिवर्स पुछ बटन को, फारवर्ड रिवर्स कंट्रोल इस्टार डेल्टा इस्टार में दवाया जाता है, तो क्यों क्योंकि इंटर्लॉक हो जाती है, तो सी आपसनी जो, राइट एंसर, तो मिलते हैं अ